तो जैसे ही आप yono SBI में login करते हैं तो ये आप जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं username और इसको बोलते हैं password. तो ये दोनों आप भूल जाते हैं, तो कैसे इसको निकाला जाता है आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, तभी आप लोग समझ पाइएगा। yono SBI का username और password भूल जाने के बाद निकालने के लिए इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल बैंकिंग है, इसके बाद login बटन है, तो login वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद कंटिन्यू टू login है, इस पे भी आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये username है, ये password है। आप login नहीं कर पाइएगा क्योंकि username password आप भूल चुके हैं। इसके लिए इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फॉरगेट username और login password. तो यहाँ पे फॉरगेट username पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे इस पेज को आप थोड़ा सा आप जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फॉरगेट माई login password है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए हैं, login password, forget username. पहले हम username निकालेंगे, उसके बाद password निकालेंगे। username को निकालने के लिए फॉरगेट username पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप सी I F number यहाँ पे इंटर करेंगे, जो कि पासबुक में आपको आसानी से मिल जाएगा आपके अपना पासबुक में। उसके बाद यहाँ पे कंट्री यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद जो आपके खाते में, जो आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। उसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं, ये वाला कैप्चा इस बॉक्स में आपको इंटर कर देना है। यहाँ पे आपको जो है सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और ओटीपी को यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी हम दे चुके हैं। इसके बाद कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका username निकल चुका है। तो login username has been sent your register mobile number. तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भी username भेज दिया गया है और यहाँ स्क्रीन पे भी आपको दिखाया जा रहा है। तो चलिए username तो निकल गया है और यहाँ पे आप password निकालते हैं। password निकालने के लिए फिर आप इसी पेज पे आ जाएंगे, नहीं तो फिर से आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, फिर से उसी पे क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फॉरगेट username है और यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे क्योंकि username तो हमने निकाल चुका है। और यहाँ पे इस पेज को थोड़ा सा जूम कर लेंगे और जूम करने के बाद यहाँ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देख सकते हैं forget my login password, password पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक नेक्स्ट का बटन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस पेज को थोड़ा सा आप जूम कर लेंगे। इसके बाद जो अभी आप username निकाले हैं उस username को यहाँ पे आप इंटर करेंगे। उसके बाद जो आपका अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे आप इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए इंडिया हम यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है इस वाले बॉक्स में, जो आपके खाते के साथ रजिस्टर हो। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको इंटर कर लेना है। ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं, ये जो कैप्चा इस बॉक्स में आपको इंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, देख सकते हो ओटीपी भी आ चुका है। वो ओटीपी यहाँ पे आपको इंटर करना है। इसके बाद कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिल जाता है, जैसे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल से, यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड से और रीसेट पासवर्ड और ब्रांच के थ्रू भी आप कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका है एटीएम कार्ड डिटेल्स के थ्रू। तो यहाँ पे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अपना एटीएम कार्ड का नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। बाद कार्ड होल्डर नेम, जो भी कार्ड में एटीएम कार्ड में नाम है वो यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। आप एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट और ईयर यहाँ पे आपको इंटर कर देना है और एटीएम कार्ड का पिन यहाँ पे इस वाले बॉक्स पे आपको इंटर कर देना है। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस वाले बॉक्स में आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। एटीएम कार्ड का डिटेल इंटर करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देना है। एटीएम कार्ड की डिटेल इंटर करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है सक्सेस का मैसेज दिखाएगा। इसके बाद यहाँ पे एक दो सेकंड आपको पेज पे वेट करना है। इसके बाद यह पेज आपके सामने में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाने के लिए इस पेज को थोड़ा सा आप जूम करेंगे और जूम करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इंटर न्यू login password, जो आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं इस बॉक्स में आप इंटर कर देंगे। उसके बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए फिर से दोबारा इस बॉक्स में आप इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप जो है सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। आठ करेक्टर से लेके पंद्रह करेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए, उसमें स्मॉल लेटर, कैपिटल लेटर और कुछ डिजिट और कुछ न्यूमेरिकल भी होना चाहिए। तो जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं, पासवर्ड बनाने के बाद आप जो है सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं your login password has been reset successfully. तो आपका यहाँ पे पासवर्ड जो रीसेट हो चुका है, आपने एक नया पासवर्ड बना लिया है। तो आसानी से yono SBI को इस्तेमाल कर पाएंगे। yono SBI को ओपन करेंगे, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे सिम सेलेक्ट करेंगे जिसमें आपका बैंक अकाउंट लिंक हो। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ से जो आपने username बनाया वो यहाँ पे इंटर करेंगे और इंटर पासवर्ड पे आप क्लिक कर देंगे जो अभी आपने पासवर्ड रिसेट किया है। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका yono SBI में लॉगिन आप कर पाएंगे। तो इस तरह से yono SBI का username और पासवर्ड भूले हुए आप निकाल सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।